आईग्रेन इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दिनांक 8 फरवरी 2020। चीन में जीरा, तिल एवं मूंगफली तेल का निर्यात प्रभावित होने की आशंका। चीन में कोरोना वायरस के तेजी से बढ़ते जबरदस्त प्रकोप के कारण बाजार बंद पड़े हैं और कारोबार की गति अत्यंत धीमी पड़ गई है। इसके फलस्वरूप भारत से वहां जीरा, तिल, मूंगफली तेल तथा कपास सहित कुछ अन्य कृषि उत्पादों के निर्यात पर प्रतिकूल असर पड़ने की आशंका है। गुजरात से चीन को इन उत्पादों का शिपमेंट बड़े पैमाने पर किया जाता है। व्यापार विश्लेषकों का कहना है कि अगले दो ढाई महीनों तक यदि इस वायरस का प्रकोप जारी रहा तो भारतीय कृषि उत्पादों का निर्यात कारोबार 10-15 प्रतिशत तक घट सकता है। उल्लेखनीय है कि भारत से निर्यात होने वाले कुछ महत्वपूर्ण कृषि उत्पादों का 20 से 30 प्रतिशत भाग अकेले चीन को शिपमेंट किया जाता है। अब इनमें से प्रत्येक उत्पाद का निर्यात 10-15 प्रतिशत तक घट सकता है। ज्ञात हो कि चीन का बाजार आमतौर ल्यूनर नव वर्ष के अवकाश की वजह से जनवरी के अधिकांश दिनों तक बंद रहता है, लेकिन इस बार फरवरी का पहला सप्ताह बीतने के बावजूद बाजार नहीं खुल पाया है। वुहान में कोरोना वायरस का प्रकोप तथा पूरे चीन में इसका आतंक फैलने से सरकार को अनेक सावधानियां बरतनी पड़ रही हैं और एहतियाती कदम उठाने पड़ रहे हैं। चीन के अधिकारी लंबे समय तक बाजार को बंद रखने के पक्ष में हैं। यदि ऐसा हुआ तो वहां भारतीय उत्पादों का निर्यात और भी प्रभावित हो सकता है। अन्य देशों को भी इससे भारी परेशानी होगी। जीरा कारोबार के लिए सबसे प्रसिद्ध ऊंझा मंडी के व्यापारियों का कहना है कि चीन के आयातकों के साथ वीडियो कॉल के जरिए बातचीत की जा रही है, लेकिन वहां स्थिति अनिश्चित प्रतीत हो रही है। जीरा के आयातक फिलहाल घर पर ही रहना चाहते हैं। भारत से औसतन एक दशमलव पाँच शून्य लाख टन जीरा का वार्षिक निर्यात होता है, जिसका एक तिहाई भाग या लगभग पचास हजार टन अकेले चीन को भेजा जाता है। आमतौर पर रोजाना उसे 10 कंटेनर माल भेजा जाता है, जो 2600 टन के करीब बैठता है। चीन में भारत से करीब 20 प्रतिशत तिल का निर्यात होता है, लेकिन यदि वर्तमान माहौल बरकरार रहा तो वहां कुल शिपमेंट में 10-15 प्रतिशत की गिरावट आ जाएगी। इस बार चीन भारतीय मूंगफली तेल की खरीद में भी जबरदस्त दिलचस्पी दिखा रहा है, जिसमें अब कमी आ जाएगी। भारत से लगभग दो दशमलव पाँच शून्य लाख टन तिल का औसत वार्षिक निर्यात होता है। चीन में चालू मार्केटिंग सीजन के शुरुआती तीन महीनों में ही मूंगफली तेल का निर्यात पिछले सीजन की पूरी अवधि के शिपमेंट से ऊपर पहुंच चुका है। भारत से 90 प्रतिशत मूंगफली तेल का निर्यात चीन को हो रहा है, लेकिन अब इसके शिपमेंट की गति धीमी पड़ जाने की संभावना है। यदि वायरस का प्रकोप थम गया तो आगे इसका निर्यात पुनः तेज हो जाएगा। एग्री कमोडिटीज की नवीनतम जानकारी के लिए आई ग्रेन इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन को दबाएं।